Daily current news में अभी की खबर है, विश्व मधुमेह दिवस 2024। हर साल 14 नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस यानी WDD मनाया जाता है। यह दिवस मधुमेह की रोकथाम, शीघ्र निदान, प्रभावी प्रबंधन और समान देखभाल पहुंच में व्यापक कार्रवाई की तत्काल आवश्यकता पर प्रकाश डालता है। साथ ही यह दिवस मधुमेह के बारे में जागरूकता भी बढ़ाता है। इस वर्ष की theme breaking barriers bridging gaps है। चलिए अब देखते हैं विश्व मधुमेह दिवस का इतिहास। वर्ष 1991 में अंतर्राष्ट्रीय मधुमेह संघ यानी IDF और विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने इसे शुरू किया था। वर्ष 2006 में यूएन ने इसे वैश्विक स्वास्थ्य चिंता के रूप में मान्यता दी। 14 नवंबर का चयन सर फ्रेडरिक बैंटिंग के जन्मदिन पर किया गया था, जिन्होंने इंसुलिन की खोज की थी। चलिए अब जानते हैं मधुमेह के बारे में। यह एक चयापचय रोग है जो लगातार उच्च रक्त शर्करा के स्तर से चिन्हित होता है। मधुमेह मेलिटस, जिसे मधुमेह के रूप में भी जाना जाता है, मधुमेह एक पुरानी बीमारी है जिसमें शरीर या तो अपर्याप्त मात्रा में इंसुलिन का उत्पादन करता है या जो इंसुलिन का उत्पादन करता है उसका कुशलतापूर्वक उपयोग करने में असमर्थ होता है। इसे दो प्रकारों में वर्गीकृत किया गया है। टाइप 1 मधुमेह, यह तब होता है जब अग्न्याशय पर्याप्त इंसुलिन का उत्पादन करने में विफल रहता है। टाइप 2 मधुमेह, यह मधुमेह का सबसे सामान्य प्रकार है। इस स्थिति में शरीर इंसुलिन का ठीक से उपयोग नहीं कर पाता। इसे इंसुलिन प्रतिरोध कहा जाता है। टाइप 2 मधुमेह होने का मुख्य कारण मोटापा और व्यायाम की कमी है। गौरतलब है कि भारत सरकार ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत गैर संचारी रोगों की रोकथाम और नियंत्रण के लिए व्यापक राष्ट्रीय कार्यक्रम के एक भाग के रूप में मधुमेह से निपटने के लिए कई सक्रिय उपाय शुरू किए हैं। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, मधुमेह एक चयापचय रोग है जो लगातार उच्च रक्त शर्करा के स्तर से चिन्हित होता है। दो, वर्ष 2024 की theme breaking barriers bridging gaps है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।